जब भी हमारे शेरीर के अंदर कैल्शिम की कमी होती है तो हमारी हट्डिया कमजोर हो जाती है जिसे दूर करने के लिए या तो हम डेरी परदार्तों का ज्यादा से ज्यादा सेवन करते हैं या तो दूद का ज्यादा से ज्यादा सेवन करते हैं या फिर डॉक्टर से परामर्श लेकर कैल्शिम की टैबलेट्स का सेवन करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारे आहार के जानते हैं उन आहारों के बारे में जो हमारी हट्टियों को कमजोर बनाते हैं. नमबर वन है सोडियम. सोडियम की कमी हमारी शरीर के अंदर नमक पूरा करता है. लेकिन यदि हमारे शरीर के अंदर सोडियों की मातरा ज्यादा हो जाए तो वो हमारी हडियों को बहुत ज्यादा नुकसान बहुत जा सकता है वहीं दूसरी जगा पर यदि हमारी शरीर के अंदर sodium की मात्रा बहुत कम हो जाए तो भी ये हमारी हड्यों के लिए काफी हानिकारख हो सकता है नमबर टू है oxalates कई ऐसे खादे परदार्थ होते हैं जिसके अंदर oxalates की मात्रा काफी अच्छी होती है और ये हमारी हड्यों को मजबूत बनाने के लिए भी काफी अच्छा है लेकिन यदि किसी खादे परदार्थ के अंदर calcium और oxalates की मात्रा एक समान हो तो उसका सेवन करने से बचे क्योंकि यदि आप इन दोनों चीजों को एक साथ लेंगे तो आपके शरीर के अंदर काफी प्रभाव पड़ेगा और हड्या कमजोर होंगी प्रोटीन के लिए प्रोटीन का सेवन करने से हमारी हड्यों का घनत वसंतूलित रख पाते हैं लेकिन यदि हमारी शरीर के अंदर प्रोटीन की मात्रा परियाक्त ना हो और नियंद्रित ना हो तो भी हमारी हड्या कमजोर बनती हैं प्रोट नमबर 4 है वीड ड्रॉन के लिए जी हां, 100% wheat drawn के अंदर हमारी हड्डियों को घ्ञनत्व को बढ़ाने के लिए कई तत्व पाय जाते हैं यदि हम इसका सेवन करते हैं तो हमारी हड्डियां मजबूत बनती हैं लेकिन इसके अभाव में हमारी हड्डियां कमजोर और खोकली बनना शुरू हो जाती है पॉइंट नमबर 5 है बीन्स बीन्स, ग्वार की फली या फिर मटर आदी को कच्चा सेवन करने से भी हमारी हड्डियों के घ्ञनत्व पर काफी प्रभाव पड़ता है इन्हें कच्चा कभी भी सेवन नहीं करना चाहिए बार की इन्हें गरम पाने में उबाल कर उसके बाद इसका सेवन करना लाबदायक रहता है पॉइंट नमबर 6 है मश्रूम के लिए बहुत कम लोग ये बात चानते हैं कि मश्रूम का सेवन करने से भी हमारी हड्डियां मस्बूत बनते हैं इसलिए यदि आप दूद या देरी बादार्तों का सेवन नहीं कर सकते हैं तो आपको मश्रूम का सेवन करना चाहिए ताकि आपकी हड्डियों का घनत वो संतूलित बन सके और वे मस्बूत बन सकें पॉइंट नमबर 7 है वाइट पटेटो बाकी सारे खादेर पदार्तों की तरह वाइट पटेटों के अंदर भी कैल्शन की मात्रा और हमारी हड्डियों को संतूलित करने की मात्रा काफी अच्छी मानी जाती है वे लोग जो आलू का सेवन नहीं करते हैं उनके अंदर कैल्शन की कमी हो सकती है और हो सकता है कि उनकी हड्या भी कमजोर हों। इसलिए फ्रेंड्स इन सारे खादर परदार्थों के खाने के तरीके को जाचते हुए अपनी हड्यों को मजबूत बनाने के बारे में सोचें। इन सारे टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूज को हमारे साथ शेर करिए। मेरी ब्यूटी और हेल्से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए।